स्टाइब करें ताके हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जा दिक्टेशन पाथ सेकंड में स्टार्ट होगा 5, 4, 3, 2, 1, स्टार्ट दूसरी लहर का असर कम पढ़ने के साथ ही राजियों ने डेड़ महीने से जादा की बंदी पाबंदियों में धील देना शुरू कर दिया है यह अब आपरिहार हो गया है क्योंकि लंबे समय से कारोबारी गतिविधियां बन पढ़ी हैं अर्थविवस्था को भारी चपत लग रही है आम लोगों को मुश्किलों से दोचार होना पढ़ रहा है ऐसे पाबंदियों को चरनबद तरीके से हटाने के इलावा कोई रास्ता बस्ता भी नहीं है इसलिए दिल्ली महराष्ट उत्तरपरदेश मद्यपरदेश पच्छिम बंगाल तमिलनाडू राजिस्थान हरियाना आदी राज अपने अपने हिसाब से परतिबंदों में धील दे रहे हैं महराष्ट ने धील देने की पांच अस्तरिय योजना लागू की है धील देने को पैमाना सपताहि संक्रमन दर और अस्पतालों में ऑक्सीजन बिस्तरों की उपलबधता को बनाया है जहां खत्रा सबसे कम होगा वहां सभी बाजार, मौल, रिस्तरा, सिनेमा घर, खेल, प्रतिस्थान, जीम, सभी सरकारी और नीजी दफ्तरों को महमारी से पूर्व की तरह खोला जाएगा पश्चिम बंगाल सरकार ने भी तीन घंटे के लिए बार रिस्तरा आदी खोलने की छूट दी है तमिलनाडू सरकार ने सुबा छे बजे से साम पांच बजे तक सारे बाजार खोलने और दफ्तर खोलने का फैसला किया है उत्तर परदेश सरकार ने भी जादा जिलों में बाजार खोलने का समय बढ़ाया है दिल्ली सरकार निर्मान और अधोगिक गतिविदियां शुरू करने की अनुमती तो पिछले हफ्ते ही दे चुकी है सच्तो यह है कि महमारी का खत्रा कहीं से कम नहीं पड़ा है अभी सिर्फ असर कम हुआ है राहत की बात इतनी ही है कि संक्रमन की दर कम हुई है मरीजों के स्वस्थ होने की दर भी 95 फीसदी से उपर है मौतों के आकड़े भी नीचे आ रहे हैं ऐसे में साबधानी के साथ काम धन्दे फिर से शुरू करने में कोई हर्ज नहीं इससे तो हालात समान्य बनाने में मदद ही मिलेगी बंदी और पाबंदियों से सबसे जादा मुश्किल रोजाना कमाने खाने वाले तबके को हो रही है इनमें देहारी मजदूरों से लेकर रेडी पटरी लगाने वाले तक हैं छोटे मोटे कारोबारी हैं बंदी की सबसे जादा मार इसी तबके पर पड़ी है एक करोड से जादा लोग बेरोजगार हो गए एक मोटा अनुमान यह है कि इस बार डेड़ महीनी की बंदी से देश को पंदरा लाग करोड रुपे का नुकसान हुआ है मौजूदा हालात में फूक फूक कर ही कदम उठाने की जरूरत है एक साथ सारी गति वीडियों को खोल देने फिर से बड़ा जोखिम पैदा हो सकता है इसलिए हर जगा के हालात को देखते हुए धी धील देना उचित होगा गौर तलब है कि इस बार दिल्ली सरकार ने 50 फीसदी छमता के साथ मेटरो चलाने की छूट दी है मौल और बाजार शमविशम आधार पर खुलेंगे ताकि बाजारों में भीड ना बढ़े राजियों के सामने अब दोहरी चुनोती है कारोबार गतिविदियां शुरू करते हुए जन जीवन को पटरी पर लाना है और संक्रमन को भी फैलने से रोकना है छोटे बड़े कारोबार ही राज के राजस्वे का सुरोत होते हैं इसी से अर्थविवस्था चलती है इनमें कोई संदे नहीं की हालात सामाने बनाने में नागरिकों की भूमी का सबसे अहम है धील का मतलब यह कतई नहीं की अब सब कुछ सामाने हो चला है जरा सी छूट मिलते ही लोग किस कदर बेपरवा हो जाते हैं यह किसी से छिपा नहीं है या नहीं भूलना चाहिए की तीसरी लहर का खत्रा सामने है ऐसे में महामारी से बचाओ के लिए जरूरी नियमों का सक्ती से पालन ही हमें संकट से बचाएगा वरना फिर से घरों में कैद होने की नौबत आ सक्ती है स्टॉप प्लीस लाइक शेयर सब्सक्राइब